नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का IPL 2024 मुकाबला नंबर अड़सठवां समाप्त हो चुका है और प्लेऑफ की चार टीमें मिल चुकी हैं और बाकी छह टीमें एलिमिनेट हो गई हैं। तो आइए जानते हैं लेटेस्ट Points Table, लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अड़सठवें मैच के बाद कोलकाता नंबर एक पर तेरह मैचेस में नौ जीत तीन हार, प्लस 1.42 का रन रेट, 19 अंकों के साथ एक नंबर पे ही फिनिश करेगा। दो नंबर पे राजस्थान तेरह मैचेस में आठ जीत पांच हार, प्लस 0.27 का रन रेट, 16 अंकों के साथ राजस्थान नंबर दो पे फिनिश करेगा। अभी तो नहीं कंफर्म हुआ है, लेकिन कल कंफर्म हो जाएगा, आज यानी कि रविवार के दिन। तीन पर हैदराबाद तेरह मैचेस में सात जीत पांच हार, प्लस 0.40 का रन रेट, 15 अंकों के साथ नंबर तीन। नंबर चार पे मौजूद है बेंगलुरु। आज चेन्नई को 18 रनों से हराना था, उन्होंने 27 रनों से हरा दिया और बेंगलुरु दोस्तों चौथी टीम बन गई सीजन में प्लेऑफ में जाने वाली। 14 मैचेस सात जीत सात हार, प्लस 0.45 का रन रेट और 14 अंकों के साथ प्लेऑफ में चले गए हैं। नंबर पांच पे चेन्नई चली गई, जिनके नाम 14 मुकाबलों में सात जीत सात हार, प्लस 0.39 का रन रेट, 14 अंकों के साथ नंबर पांच और ये एलिमिनेट हो गए हैं। अब पता नहीं धोनी का दोस्तों ये अंतिम साल था या अगले साल फिर वापस आएंगे, तो आने वाला समय बताएगा। नंबर छह पर दिल्ली, 14 मुकाबलों में 14 अंक हैं, सात जीत सात हार, माइनस 0.37 का रन रेट। नंबर सात के ऊपर लखनऊ सुपर जायंट्स, 14 मुकाबलों में सात जीत सात हार, माइनस 0.66 का रन रेट और 14 अंकों के साथ नंबर छह पर मौजूद। नंबर सात पे लखनऊ। नंबर आठ के ऊपर गुजरात, 14 मुकाबलों में 12 अंक हैं, पांच जीत सात हार, माइनस 1.06 का रन रेट। नंबर नौ पे पंजाब, 13 मैचेस में पांच जीत आठ हार, माइनस 0.34 का रन रेट, 10 अंकों के साथ। और नंबर 10 पे है मुंबई इंडियंस, 14 मुकाबलों में 8 अंकों के साथ। तो ये है दोस्तों आपको लेटेस्ट Points Table IPL 2024 में मैच नंबर 68 के बाद। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले दीजिए इजाजत।